सभी विद्यार्थियों का स्वागत है हमारे YouTube channel Suresh M S classes में। आज की इस वीडियो में हम जो है आपको कक्षा 10 विज्ञान के विद्युत चैप्टर का आंकिक प्रश्न समझाएंगे, जो कि बोर्ड परीक्षा में कई बार पूछा भी गया है और यह कई बार जो है आंकिक और यह कई बार जो है बहुविकल्पी में भी पूछा गया है और कई बार जो है यह अतिलघुत्तरीय प्रश्न में भी पूछा गया है। तो इस प्रश्न को हल करने से पहले एक बार हम अच्छे से प्रश्न को पढ़ लेते हैं और उसके बाद हल करते हैं और आपको अच्छे से समझाते हैं। तो प्रश्न है, एक दशमलव पांच वोल्ट के एक सेल का आंतरिक प्रतिरोध जीरो दशमलव पांच ओम है। इस सेल द्वारा प्राप्त अधिकतम धारा का मान क्या होगा? तो इसमें जो है एक सेल है और उस सेल वह सेल उस सेल का जो विभवांतर है वो डेढ़ वोल्ट है, यानी कि एक दशमलव पांच वोल्ट है, और उसका जो आंतरिक प्रतिरोध है वो जीरो दशमलव पांच ओम है, और उसमें जो सेल है उस सेल का जो है हमें धारा निकालना है, यानी कि उसमें आई धारा आई का मान हमें ज्ञात करना है। तो चलिए हम इसको हल करते हैं। तो देखिए इसमें जो सेल है उसका जो विभवांतर है वो डेढ़ वोल्ट दिया हुआ है, यानी कि एक दशमलव पांच वोल्ट दिया हुआ है। विभवांतर को बी से प्रदर्शित करते हैं, तो बी बराबर दिया हुआ है एक दशमलव पांच वोल्ट, और उसके बाद सेल का आंतरिक प्रतिरोध जीरो दशमलव पांच ओम है। तो सेल का जो आंतरिक प्रतिरोध है वो जीरो दशमलव पांच ओम है, तो प्रतिरोध को जो है आर से प्रदर्शित करते हैं, तो कैपिटल आर से इसको प्रदर्शित करेंगे, और ये कितना है जीरो दशमलव पांच ओम, तो जीरो दशमलव पांच ओम लिख लेंगे यहाँ पे, ये ओम का चिन्ह है। उसके बाद जो है इस सेल द्वारा प्राप्त अधिकतम धारा का मान क्या होगा, यानी कि इसमें धारा आई हमें निकालना है, तो आई हमें इसमें क्या करना है, ज्ञात करना है। अब जो है हम जानते हैं ओम के नियम से, इसमें ओम का नियम लगेगा, तो ओम के नियम से, तो ओम के नियम से हम जानते हैं कि प्रतिरोध आर बराबर होता है V अपान आई, यानी कि जो है विभवांतर बटा धारा, और आर क्या है, प्रतिरोध है। तो इसको हम हमको निकालना है आई का मान, इसमें जो है इसको यहां रख सकते हैं और आर को या इस, इस स्थान पर रख सकते हैं। तो या करके इसको हम ऐसे लिख सकते हैं आई बराबर V अपान आर, और इसी पे जो है इन सभी का मान रख देना है। तो आगे थोड़ा बढ़ा लेते हैं।
तो आई बराबर बी कितना है यहाँ पे? एक दशमलव पाँच वोल्ट, एक दशमलव पाँच लिख देंगे। आर कितना है यहाँ पे? ज़ीरो दशमलव पाँच ओम, तो ज़ीरो दशमलव पाँच यहाँ लिख देते हैं। अब यहाँ पे ध्यान देना है, ये दशमलव लगा हुआ है, ये क्या है? दशमलव लगा है, दशमलव हमें हटाना पड़ेगा तो 10 से ऊपर नीचे इसमें गुणा करना पड़ेगा। तो इसमें 10 से ऊपर नीचे क्या करेंगे? गुणा कर देंगे। जब 10 से ऊपर नीचे गुणा करोगे तो आई बराबर हो जाएगा यहाँ पे, जब एक दशमलव पाँच में दस से गुणा करोगे तो ये हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह दहमा एक सौ पचास होगा तो एक अंक पे दशमलव लग जाएगा तो ये हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा। उसके बाद जो है दस पचे पचास हो जाएगा, एक अंक पे दशमलव लगेगा यहाँ पे क्योंकि दशमलव लगा है, तो ये हो जाएगा पाँच हो जाएगा। अब इसमें जो है पाँच से भाग दोगे, पाँच तिहाई पंद्रह, तो आई का मान हो जाएगा इसमें तीन एम्पियर, तीन एम्पियर, यही आंसर हो जाएगा, यही हमें इसमें ज्ञात करना है। ठीक है, तो इस तरह से जो है आंसर आ जाएगा। तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन की घंटी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। धन्यवाद।